हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं DEEPAK ABHIYANTA स्वागत करता हूं आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल ABHIYANTA CLASSES पर। तो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि Bihar DLRS भर्ती 2023 के अंतर्गत अमीन कानूनगो क्लर्क एवं एएसओ का टोटल 10,101 पदों पर वैकेंसी आई है, जिसका कि सीबीटी एग्जाम 4 से 18 अगस्त 2023 को होना है और ये विभागीय आदेश है प्रूफ के साथ। इस वीडियो में बताएंगे कि आखिर जब 4 से 18 अगस्त एग्जाम है तो इसका एडमिट कार्ड कब Download होगा, एक ऑफिशियल नोटिस भी दिखाएंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। Telegram Group में ज्वाइन नहीं हुए हैं तो ज्वाइन हो जाइए, ताकि वहां पर आपको पीडीएफ नोटिस लेटर प्रोवाइड होते रहता है। चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं, आपको प्रूफ के साथ दिखाते हैं कि एडमिट कार्ड कब से Download होगा, आखिर एग्जाम का नोटिस अभी तक क्यों नहीं आया है। तो जैसा कि आप सबको पता है कि अमीन कानूनगो लिपिक एवं एएसओ का टोटल 10,101 पदों पर जो भर्ती प्रक्रिया का काम कर रहा है वो कर रहा है BCECE बोर्ड, यानी बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद। यहाँ पर देख सकते हैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं और आप सबको पता है कि DLRS भर्ती 10,101 पदों वाला जो है आपको यहाँ पर ब्लिंक करेगा। जैसा कि आप देख रहे हैं नौवें नंबर पॉइंट में दिया गया है online portal of redirect of land records and survey, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर पता चलेगा कि इस पर अभी तक कोई नोटिस जारी नहीं किया गया है, क्योंकि इसका जो एग्ज़ाम है वो है आपको आ, 4 अगस्त से 18 अगस्त तक इसका एग्ज़ाम है और अभी तक इसका एग्ज़ाम का नोटिस अपडेट नहीं किया है। तो आखिर इसका नोटिस कब कब, कब तक आएगा और एडमिट कार्ड कब तक आएगा? तो मैं आपको बता दूं कि इसका एडमिट कार्ड अलग से नहीं आएगा और इसका नोटिस अलग से नहीं आएगा, साथ ही में आएगा, जिसमें कि आपको लिखा रहेगा कि एग्ज़ाम इतना से इतना चलेगा और आपका एडमिट कार्ड Download करने का लिंक भी उसी समय दे दी जाए दे दिया जाएगा। प्रूफ के तौर पर आपको मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए प्रूफ के तौर पर क्या है कि आपको दो हज़ार बीस, बीस या इक्कीस में वैकेंसी आया था, आपको इसी वेबसाइट से LRC की तरफ से 1767 वैकेंसी था। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर 10वें नंबर पॉइंट में देख सकते हैं online application portal of Amin department of revenue and land reforms. तो इस पर क्लिक करेंगे, तो इस पर क्लिक करेंगे तो ये वैकेंसी 1767 आई थी, जो कि आप आराम से देख सकते हैं। यहाँ पर देखिएगा कि फॉर्म भरा लिया गया था एडवर्टाइजमेंट निकालने के बाद, उसके बाद इसका एग्ज़ाम का नोटिस आया था। तो नोटिस कितने दिन पहले आया था और उसी दिन एडमिट कार्ड Download करने का ऑप्शन भी दे दिया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर 20 नंबर पॉइंट में देख रहे हैं जो कि रेड कलर से क्लिक हो गया है। यहाँ पर देख सकते हैं important notice regarding download of admit card for CBT exam for the post of Amin under department of revenue and land reforms. यहाँ पर देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर इतना के अंतर्गत आठ दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत निकाला गया था। यहाँ पर देख सकते हैं ये अट्ठाईस सात दो हज़ार इक्कीस का नोटिस है। तो इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले देखेंगे कि इसका एग्जाम कब था, कितना दिन पहले ये नोटिस जारी किया गया था, ठीक है। तो आप आराम से देख सकते हैं राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की ओर से ये नोटिस जारी किया गया था अट्ठाईस सात दो हज़ार इक्कीस को, ठीक है, अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को, ठीक है। और इसका एग्ज़ाम कब था वो देख लीजिए। तो इसका एग्ज़ाम जो था आपका यहाँ पर सीबीटी परीक्षा जो इसका था दस आठ से बारह आठ दो हज़ार इक्कीस तक, यानी दस तारीख से लेके बारह तारीख तक, ठीक है, दस तारीख से इसका एग्ज़ाम था। और नोटिस कब आया था, तो इसका एग्ज़ाम का नोटिस आया था अट्ठाईस सात को, यानी दो दिन उधर और दस दिन इधर, यानी बारह दिन पहले इसका नोटिस आया था। और इसमें यह भी लिखा गया था कि आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, इसको पूरा पढ़ेंगे तो ठीक है। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का, यानी बारह दिन पहले आपका एडमिट कार्ड डायरेक्ट आया था नोटिस के साथ, ठीक है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब आपका 2023 वाला एग्ज़ाम जो कि दस हज़ार एक सौ एक पद पर होना है, चार अगस्त से स्टार्ट है, तो बारह पंद्रह दिन पहले इसको मान लीजिए, यानी मोटा मोटी मान के चलिए तो आपको 20 जुलाई तक 100 परसेंट, बीस से 22 जुलाई तक आपका 100 परसेंट जो है, जैसे आज है आपका 15 जुलाई, ठीक है, तो आ, नेक्स्ट वीक में, नेक्स्ट वीक में आपका जो है नोटिस के साथ साथ एडमिट कार्ड भी डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। मैक्सिमम जो है 22 जुलाई तक आपका, यानी कल से काउंटडाउन स्टार्ट होगा, मंडे से, मंडे से 17 तारीख से काउंटडाउन स्टार्ट होगा और आपका 22 जुलाई तक 100% गारंटी के साथ मैं कह सकता हूं कि आपका नोटिस के साथ साथ एडमिट कार्ड भी डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। और जो आपको बिल्कुल एक बार फिर से बता देता हूं कि 4 अगस्त से आपका एग्ज़ाम फिक्स कर दिया गया है, ठीक है। अब एग्ज़ाम फिक्स कर दिया गया है तो आपको 10 से 12 दिन पहले एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। आप तैयारी ज़ोरों शोरों से कीजिए क्योंकि आपका एग्ज़ाम डेट नज़दीक आ गया है, नोटिस नहीं आया है। भले आप सोच रहे होंगे कि अभी तक नोटिस क्यों नहीं आया, क्योंकि लगातार छात्र कमेंट कर रहे थे कि अभी तक नोटिस क्यों नहीं आया, तो नोटिस आपको जस्ट अगले वीक में मिलने जा रहा है। मैं प्रूफ के साथ आपको दिखा दिया, ठीक है, पिछले स्टेटस के अनुसार, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।